एक दिन पतनी ने तर्बुश काट कर चिलका अलग किया और उनसे सबसी बना कर पती को परोसा क्यूंकि केंजुस पती ने बजार से आतरी का था हो तर्बुश में सिर्ख छिलका रहता है मीटा हिसा ना के बराबर इसलिए फेकने का सोचना भी मर एक दिन पतनी खर्बुशा काट रही थी तब ही पती आकर चिलाने लगा हो इन्हें फेकने वाली हो तुम्हें अका कब आई यह चिलके भी बराबर वजन में आती है इनका फ्राई बना दो दाव के साथ खाने में बहुत स्वादिश्ट होगा लेकिन डिनर के टाइम पतनी ए को परोसा हो यह क्या बेहुदा मजाक है फिर पतनी बहुली हो यह मजाक नहीं कंजुसी है जो मैं आप से सीख रही हूँ यह भी तो बराबर वजन में आते हैं कैसे देटी कामें में बताओ हो कंजुस को क्या पतनी सुदार पाएगी